नमस्कार। तो जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की तरफ से जो ड्रग्स पे जो जांच चल रही है, बॉलीवुड को लेकर खास तौर से जो जांच चल रही है, उसने एक आज नया मोड़ लिया है जब एन सी बी ने कहा है कि वो दीपिका पादुकोण जैसे बड़े बड़े फिल्म स्टार्स को बुलाएगी, उनसे पूछताछ करेगी। सारा अली खान का नाम आया है, श्रद्धा कपूर, कई लोगों का नाम आया है जिनसे एन सी बी कह रही है अब उनको पूछताछ करनी है। अब ये देखना पड़ेगा कि ये जांच कहां तक जाती है, किन किन लोगों से पूछताछ होती है और फिर क्या कार्रवाई एन सी बी करती है। आपको याद ये भी रखना चाहिए कि रिया चक्रवर्ती का जो बेल एप्लीकेशन है वो कल हाईकोर्ट के सामने आ रहा है और उनके वकील ने इसने कहा है कि देखिए आपने उनको चौदह दिन जेल में रखा है, जबकि उनका बयान तो यही है, उनका कहना तो यही है कि मैंने एक छोटा क्वांटिटी खरीदा था अपने अपने बॉयफ्रेंड के लिए, और जो चार्जेस आप लोगों ने लगाए हैं वो बहुत अग्रेसिव चार्जेस हैं, वो ऐसे चार्जेस हैं जो साबित नहीं किए जा सकते हैं। तो आपने बिना बात उनको इतने दिनों जेल में रखा है और आपने उनको बेल नहीं दिया। ये ये रिया चक्रवर्ती के वकील की तरफ से दलील जरूर आएगी हाई कोर्ट में। पर बड़ा सवाल तो यही होगा कि आप देखना है कि एन सी बी की जांच कहां तक जाती है, कहां तक पहुंचती है, किन किन लोगों को बुलाया जाएगा, किन किन लोगों से पूछताछ की जाएगी। पर मैं एक चीज आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि हालांकि आज जरूर टेलीविजन स्टूडियोज में सबकी निगाहें बॉलीवुड पर होंगी और ड्रग्स पर होंगी और एन सी बी पर होंगी, पर हमको ये भी नहीं भूलना चाहिए कि बहुत और चीजें भी चल रही हैं देश में। और आज एक बहुत महत्वपूर्ण लेबर बिल्स को आज राज्यसभा ने पास किया। कल लोकसभा ने इन बिल्स को पास किया था, आज राज्यसभा ने इन बिल्स को पास किया है। और ये ऐसे माहौल में जहां ऑपोजिशन के कोई सदस्य वहां नहीं थे, क्योंकि जैसे आप जानते हैं ऑपोजिशन पार्लियामेंट का बहिष्कार कर रही है। तो अब बात यही सवाल जरूर आगे भी आएगा और ऑपोजिशन सवाल उठा रही है कि देखिए ये बहुत जरूरी बिल्स हैं, आपने कम से कम दस से ज्यादा बिल्स आप पास कर दिए हैं लोकसभा और राज्यसभा में पिछले तीन दिन में, और ऐसे माहौल में जब ऑपोजिशन का कोई सदस्य नहीं है, ये ऑपोजिशन का कहना है। सरकार कह रही है कि किसने आपसे कहा कि आप हाउस को में नहीं आए, किसने आपसे कहा कि आप बहस करें, कि आप वेल ऑफ the house में जाए संडे को और आप वहां पेश नहीं हो। तो इस पर जो राजनीतिक चर्चा है वो काफी देर तक चलती रहेगी, पर आपको भी जरूर ध्यान देना चाहिए जो चेंजेस किए गए हैं लेबर कोड में। कई लोगों का कहना है कि ये रिफॉर्म मेजर्स हैं जो बहुत ही जरूरी रिफॉर्म मेजर्स हैं। अगर आप चाहते हैं कि एम्प्लॉयमेंट को बढ़ना चाहिए, लोगों को नौकरी मिलनी चाहिए, तो इस किस्म के रिफॉर्म्स, इन किस्म के सुधारों की जरूरत थी। और लोग कहेंगे कि नहीं, अब हायर फायर हो सकता है, कुछ फैक्ट्रीज में हो सकता है कि आधार का प्रयोग क्यों किया जा रहा है, कई सवाल उठाए जा सकते हैं। पर पार्लियामेंट में तो अब ये सारे बिल्स पास हो गए हैं, अब सिर्फ राष्ट्रपति के दस्तखत की जरूरत है। तो चर्चा करने के लिए बहुत चीजें हैं, फिलहाल देखते हैं आज की मुख्य सुर्खियां।
सुशांत मौत मामले से जुड़े ड्रग्स केस में अब नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बॉलीवुड स्टार्स दीपिका पादुकोण, श्रद्धा कपूर, सारा अली खान और रकुल प्रीत सिंह को भी पूछताछ के लिए समन जारी किया है। एन सी बी ने इनसे कहा है कि वो अगले तीन दिन में पूछताछ के लिए आएं। एन सी बी का ये ताज़ा समन कुल सात लोगों को जारी किया गया है।
खबरों के मुताबिक एन सी बी ने सवाल तैयार कर लिए हैं। ये अब तक की पूछताछ और बयानों पर आधारित है। रिया चक्रवर्ती का बयान भी इस मामले में दर्ज हो चुका है। एन सी बी ने इन स्टार्स के खिलाफ सबूत जुटाने से पहले कई ड्रग पेडलर्स से भी पूछताछ की है। आपको बता दें कि इस केस में अब तक अट्ठारह लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है।
मुंबई में हुई तेज बारिश की वजह से अभिनेत्री रिया चक्रवर्ती और उसके भाई शोविक की जमानत अर्जी पर सुनवाई टल गई। दरअसल बारिश की वजह से बॉम्बे हाई कोर्ट को अचानक अवकाश की घोषणा करनी पड़ी, जिसके बाद दोनों की जमानत याचिका पर सुनवाई की तारीख आगे बढ़ गई। अब रिया और शोविक की जमानत याचिका पर चौबीस सितंबर यानी गुरुवार को सुनवाई होगी। बता दें कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने उन्हें ड्रग की खरीद और सेवन के सिलसिले में न्यायिक हिरासत में लिया था। सुशांत सिंह राजपूत सुसाइड केस में सी बी आई, ई डी और एन सी बी के बाद अब एन आई ए की एंट्री भी हो सकती है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र सरकार ने इस मामले में एन आई ए जांच की मंजूरी दे दी है। सरकार के सीनियर अधिकारियों ने इसकी पुष्टि की है कि ड्रग्स मामलों की वजह से एन आई ए को इसमें जांच करने की मंजूरी मिली है। यहाँ ये बात दीगर है कि एन आई ए का मूल काम आतंकवाद से संबंधित मामलों की जांच करना है, लेकिन वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग ने मंगलवार को एक अधिसूचना जारी कर एन आई ए को भी इसमें शामिल करने की अनुमति दे दी है। एन आई ए यदि इसकी जांच करती है तो इस मामले में चौथी केंद्रीय जांच एजेंसी होगी। दरअसल सुशांत की मौत का मामला बिहार में बड़ा चुनावी मुद्दा बन रहा है।
कृषि बिलों को लेकर विवाद थम नहीं रहा है। इसी सिलसिले में विपक्षी सांसदों की ओर से राज्यसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की। मुलाकात के बाद आजाद ने कहा कि सदन में हुए हंगामे के लिए विपक्ष नहीं बल्कि सरकार जिम्मेदार है। आजाद ने यह भी कहा कि उन्होंने राष्ट्रपति से कहा है कि बिलों को असंवैधानिक तरीके से पास कराया गया है और इसीलिए उनसे गुजारिश की गई है कि वह इन बिलों को मंजूरी ना दें और वापस सरकार के पास भेज दें। इसके साथ ही विपक्षी दलों के सांसदों ने संसद भवन परिसर में मौन विरोध प्रदर्शन भी किया। विरोध प्रदर्शन कर रहे सांसद अपने हाथों में तख्तियां लिए हुए थे, जिन पर किसानों को बचाओ, मजदूरों को बचाओ जैसे नारे लिखे थे।
कोरोना की वजह से संसद का मानसून सत्र वक्त से आठ दिन पहले ही खत्म हो रहा है। राज्यसभा की कार्यवाही बुधवार को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। गृह राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने इसकी सूचना दी। हालांकि बेहद छोटा सत्र होने के बावजूद इसमें पच्चीस विधेयकों को पारित कराया गया। यह सत्र विवाद में भी रहा, सदन के अंदर हंगामे को लेकर और फिर आठ सांसदों के निलंबन की वजह से। राज्यसभा के इतिहास में पहली बार उपसभापति को हटाए जाने का नोटिस भी दिया गया। तो निलंबन के खिलाफ विपक्ष ने संसद के दोनों सदनों का बायकॉट भी किया। सत्र के दौरान पारित किए गए अहम विधेयकों की बात करें तो उनमें शामिल हैं किसानों से जुड़े तीन बिल, लेबर रिफॉर्म्स बिल, महामारी संशोधन विधेयक और जम्मू कश्मीर आधिकारिक भाषा बिल। ज्यादातर बिलों को ध्वनिमत से ही पारित कराया गया।
संसद में मजदूरों से जुड़े तीन बिल पास हो गए हैं। सरकार इन्हें मजदूर समर्थक तो विपक्ष कामगारों के खिलाफ करार दे रहा है। क्या है इन बिलों में, ये जानने की कोशिश करते हैं। इंडस्ट्रियल रिलेशन बिल, जिन कंपनियों में कर्मचारियों की तादाद तीन सौ से कम है वो सरकार से मंजूरी लिए बिना ही अब कर्मचारियों की छंटनी या शटडाउन कर सकेंगे, जबकि पहले ऐसा वो ही कंपनियां कर सकती थी जिनमें सौ से कम कर्मचारी हों। पर नए बिल में इस सीमा को बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा किसी भी संगठन में काम करने वाला कोई भी कामगार बिना साठ दिन पहले नोटिस दिए हड़ताल पर नहीं जा सकता। अब ये अवधि छह हफ्ते की है। मजदूर संगठन इसका विरोध कर रहे हैं। सोशल सिक्योरिटी बिल, ये बिल ग्रेचुटी से जुड़ा है। किसी कंपनी में लगातार कुछ बरस तक काम करने पर आपको सैलरी और प्रोविडेंट फंड के अलावा जो पैसा मिलता है वो ग्रेचुटी है। इस बिल के जरिए ग्रेचुटी में पाँच साल तक की सीमा को खत्म किया जा रहा है। नए नियमों के मुताबिक जिन लोगों को फिक्स टर्म बेसिस पर नौकरी मिलेगी उन्हें उतने दिन के आधार पर ग्रेचुटी पाने का हक होगा। Occupational safety health and working conditions bill, ये बिल कंपनियों को छूट देगा कि वे अधिकतर लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर नौकरी दे सके। साथ ही कॉन्ट्रैक्ट को कितनी बार भी और कितने भी समय के लिए बढ़ाया जा सकेगा। इसके लिए कोई सीमा तय नहीं की गई है। महिलाओं के लिए वर्किंग आवर सुबह छह बजे से लेकर शाम सात बजे के बीच ही रहेंगे। बिना अपॉइंटमेंट लेटर किसी की भी भर्ती नहीं होगी।
Total time of four hours and fifteen minutes was spent.
विपक्ष की गैर मौजूदगी में ही सरकार ने मजदूरों से जुड़े तीन और अहम बिलों को राज्यसभा से भी पास करा लिया है। अब राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ये बिल कानून बन जाएंगे। इन तीन बिलों में code on social security, industrial relation code और the occupation safety health and working condition code शामिल है। सरकार का दावा है कि ये बिल मजदूरों को न सिर्फ सोशल सिक्योरिटी देगा बल्कि उनके हुनर को भी तराशेगा। बिल के तहत सभी तरह के कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र देना अनिवार्य बनाया गया है, चाहे कर्मचारी कॉन्ट्रैक्ट पर ही क्यों ना हो। कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों समेत सभी कर्मचारियों को ग्रेच्युटी की सुविधा दी जाएगी। अब ग्रेच्युटी पाने के लिए कंपनी में पांच साल काम करना जरूरी नहीं होगा। इसके अलावा कंपनी के मालिकों को अब प्रवासी मजदूरों को साल में एक बार घर जाने के लिए प्रवास भत्ता भी देना होगा। इसके साथ ही दस से ज्यादा कर्मचारियों वाली कंपनियों को अपने कर्मचारियों के लिए ई पी एफ और ई एस आई की सुविधा देनी होगी। राज्यसभा में केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि अब मजदूरों को न्याय मिलेगा।
Punjabi is not being included.
Mumbai में मंगलवार से ही झमाझम बारिश हो रही है। मुंबई में चौबीस घंटे में मूसलाधार बारिश ने पिछले छब्बीस साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। मूसलाधार बरसात का आलम यह है कि इसने मायानगरी की रफ्तार पर एकदम ब्रेक लगा दिया है। जगह जगह सड़कों पर पानी भर गया है। वहीं कई जगह गाड़ियों की लंबी कतारें नजर आती हैं। लोग जहां तहां फंसे हुए नजर आएंगे और वहीं कई जगह लोकल ट्रेन्स को बारिश की वजह से रद्द कर दिया गया है। कई ट्रेनों का समय बदला गया है। मुंबई के कोविड नाइनटीन नायर अस्पताल में भारी बारिश के बाद पानी भर गया।
वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे पानी में अस्पताल का सामान बह रहा है और पी पी ई किट पहने डॉक्टर्स को इस पानी में ही काम करना पड़ रहा है। अमेरिका की मशहूर टाइम पत्रिका ने साल दो हज़ार बीस के लिए वर्ल्ड के सबसे ताकतवर सौ लोगों की लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में एक बार फिर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जगह दी गई है। वहीं मैगजीन ने सी ए ए एन आर सी के खिलाफ प्रदर्शन को लेकर मशहूर हुई शाहीन बाग की दादी बयासी साल की बिल्किस को भी अपने सौ प्रतिभाशाली व्यक्तियों की लिस्ट में जगह दी है। इसके अलावा इस लिस्ट में बॉलीवुड से इकलौते एक्टर आयुष्मान खुराना, गूगल के सी ई ओ भारतीय मूल के सुंदर पिचाई और एच आई वी पर रिसर्च करने वाले रविंदर गुप्ता को भी शामिल किया गया है। टाइम्स ने इस बार अपनी लिस्ट में दुनिया भर के दो दर्जन से ज्यादा नेताओं को शामिल किया है, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी भारत से इकलौते हैं। इसके अलावा शी जिनपिंग, ताइवान की राष्ट्रपति Tsai Ing-wen, Donald Trump, Kamala Harris, Joe Biden और जर्मन चांसलर एंजेला मार्केल के नाम शामिल हैं।
यू जी सी ने कोरोना महामारी के कारण मार्च महीने से बंद पड़े विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में दो हज़ार बीस इक्कीस के शैक्षणिक सत्र की शुरुआत एक नवंबर से कराने का ऐलान किया है। दरअसल यू जी सी ने पूरा एकेडमिक कैलेंडर ही जारी किया है, जिसके मुताबिक यू जी और पी जी कोर्सेज में दाखिले का काम इकतीस अक्टूबर तक होगा। परीक्षाएं आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस मार्च दो हज़ार इक्कीस के बीच आयोजित होंगी। पढ़ाई के दौरान इस साल सर्दियों और अगले साल गर्मी की छुट्टी और अन्य अवकाशों में कटौती की जाएगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने इसके बारे में ट्वीट कर सूचना दी। बता दें कि इससे पहले यू जी सी ने उनतीस अप्रैल को एकेडमिक कैलेंडर जारी किया था, जिसमें प्रथम वर्ष के छात्रों के लिए नया शैक्षणिक सत्र एक सितंबर से शुरू करने की बात कही गई थी।
रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डी आर डी ओ ने मंगलवार को laser guided anti tank missile का सफल परीक्षण किया। इसे महाराष्ट्र के अहमदनगर में एम बी टी अर्जुन टैंक से फायर किया गया। डी आर डी ओ ने इस मिसाइल के सफल परीक्षण पर बुधवार को जानकारी देते हुए बताया कि टेस्ट के दौरान एंटी टैंक मिसाइल ने तीन किलोमीटर दूरी पर मौजूद अपने टारगेट को निशाना बनाया। डी आर डी ओ की कामयाबी पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बधाई दी है। राजनाथ सिंह ने ट्वीट कर कहा कि भारत को डी आर डी ओ पर गर्व है, जो निकट भविष्य में आयात निर्भरता को कम करने की दिशा में काम कर रहा है।
दुनिया भर में मशहूर पेरिस की एफिल टावर को खाली कराया गया है। पेरिस के local T V B F M S Paris के मुताबिक पुलिस के पास आए एक अज्ञात शख्स के फोन के बाद टावर को खाली कराना पड़ा। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक अज्ञात शख्स ने फोन कर पुलिस को बताया कि उसने टावर में एक जगह बम लगाया है, जिसके बाद आनन फानन में तलाशी अभियान किया गया। आमतौर पर हर दिन एफिल टावर में हजारों लोग जमा होते हैं। वैसे ये पहली बार नहीं है जब यहाँ आतंकी हमले का खतरा मंडराया हो। इससे पहले मई दो हज़ार अठारह में ही ऐसी घटना सामने आई थी। फ्रांस में लॉकडाउन की वजह से टावर को तीन महीने के लिए बंद कर दिया गया था, जिसे बाद में जून में प्रतिबंधों के साथ फिर से खोला गया।